लोकसभा चुनाव के रुझान आने शुरू हो चुके हैं। इस वक्त NDA जो है लीडिंग में है, india alliance भी कड़ा मुकाबला कर रही है NDA के साथ। देखना होगा कौन सरकार बनाएगी। लेकिन हम Orissa की बात करेंगे। खास बात यह है कि Orissa में लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ हो रहे हैं। जो विधानसभा की स्थिति है पहले वो मैं आपको बता देता हूं। इस वक्त BJP वहां काफी बढ़त में आगे चल रही, रुझान के मुताबिक BJP वहां जीतती नजर आ रही है। यानी जो bjd है, naveen patnail जो वहां के मुख्यमंत्री हैं, उनकी जो अपनी जो पार्टी है वो हारती हुई दिख रही है। ये रुझान है। लेकिन हम लोकसभा की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट सीट जो है वहां की Puri सीट, जो कि Orissa की सबसे इंपॉर्टेंट और वीआईपी सीट्स है, उसकी बात करें तो यहाँ पर दो लोगों के बीच मुकाबला है। Sambit Patra जो BJP के हैं और अरूप जो पटनायक, अरूप पटनायक bjd के लीडर हैं। दो जन के बुक कड़ा, जो दो जन के बीच कड़ा मुकाबला है। जो एग्जिट पोल आया था एक्सिस माई India टुडे का, उसके मुताबिक जो Sambit Patra जीत रहे थे। अभी जो रुझान आया है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। रुझान के मुताबिक भी Sambit Patra यहाँ पर लीड कर रहे हैं, यानी जो अरूप पटनायक है वो हारते हुए दिख रहे हैं। अगर Sambit Patra जीतते हैं तो ये वो पहली बार सांसद बनेंगे BJP की ओर से। Sambit Patra पहली बार सांसद भी बनेंगे। इससे पहले वो लगातार प्रवक्ता रहे हैं BJP के लिए, लेकिन ये काफ़ी अहम होगा Sambit Patra के लिए। Puri सीट काफ़ी इंपॉर्टेंट है BJP के लिए भी, bjd के लिए भी। देखना होगा Sambit Patra जीतते हैं या नहीं। अगर जी, जो भी अपडेट आएगा हम आप तक लेकर आएंगे। देखते रहिए India.com. शुक्रिया।